इसका श्वागत है आपके अपने चैनल में आपका अपना चैनल हर चोटी बड़ी पलपल की जानका इशाथ मैं हूँ प्रेम बाद पे तुर्की फुटी आवाज में आपको बता दें कि यह जो तश्वीर आपको नज़रा रही है फाइल फोटो के साथ यह अर्थानी कस्वा रेउसा के पुरानी बस्ती निवासी आज के कई वर्स पहले सर्गवासी सिधनात के सुपुत्र की है रोहित उर्फ मत्था टेक की जो आप लोगों ने देखा होगा हमेशा चवराहे पर यह अपने उसे पहचान अलग ही कायम कर रखी थी आज वो इस दुनिया में रोहित बार रोड पर शराप ठेकी के पास मरत वस्था में पाये गए काई गंटों तक चल्चलाती धूप में पड़े रहे वहीं पर लोगों की जुबानी चर्चक का बिशे बन गए किसी ने हाथ लगाना नहीं मुनासिव समझा लेकिन इनके परजनों और अथाई लोगों में ज पैनी माली हाल दैनी ठीक नहीं थी माता का सिर से साया और पिता का कई वर्स पहले उड़ चुका था यह मजदूरी पल्लेदारी करने का काम करता था रोहीत वुर्फ मत्था टेक और कच्ची शराप पीने का बहुत ही शौक ता खाने पीने की काफी तकलीफ थी और वहीं दुनिया को छोड़ कर चल बसे सर्गवाशी हो गए क्योंकि लोगों में एक जुबानी उस वक्त बने कि कच्छी सराप का गोरक गंधा अतानी कस्वार रोश्वा में काफी फली भूत हो रहा है क्योंकि उसकी कोई मात्रा नहीं होती है वहीं पर लोगों को माने तो कच्छी सराप पीने से रोहित उर्फ मत्था टेक की मौत हुई है एक जो लोगों की में काफी चर्चा का जुबानी चाय होटलो पान की दुकानों पर क्योंकि अपनी बिवहार कुसलता सेम से काफी चिर्फ परचित थे परचे को मोहताद नहीं थे और आज ये आचानक इस दुनिया में नहीं रहे और इनको परजनों ने इनका अंतिम संसकार कर दिया है लेकिन अपनी बिवहार कुसलता एक दिल में लोगों के अलग ही छाप सोड़ गए रोहित और मत्था टेक क्योंकि चवराहे पर ये हमेशा अपनी बिवहार कुसलता से लोगों के दिलों में बसे हुए थे बस थोड़ी सी लत नसे किया दी थे ये जरूर लेकिन उसको पीने के बाद भी कोई गलत फलत किसी को नहीं कहते थे आज लोगों की जुवानी मत्था टेक बन गए और सिध थावस्थी सुर्गबासी उनके सुपत्र अकेले ये बचे थे आज भी उनका साया इस दुनिया से चला गया नहीं रहा शिराग बुच गया आप देख सकते हैं रोहित और मत्था टेक अवस्थी हैं जो आज इस इस दुनिया को बिदाई देते हैं भाइल फट्रड़केशाथ बुम दोनी दोन नहीं है। तो आपने पिर भी दिए राज़ है आपने है तो आपने है तो आपने पिर आपने पर दो आपने आपने है इस दो रहार भूहा हुआ ने को है तरिखे रहे हैं जो जो इना है।